नमस्कार साथियों, मैं AMBALALCHOUDHARY स्वागत करता हूं आपका अपने परिवार ALCLASSES में। दोस्तों, हम लोग एक सीरीज चला रहे हैं कि ssc gd के जितने भी पुराने पेपर्स हुए हैं उनमें से मैथ और रीजनिंग का जो है वो सॉल्यूशन मैं आपको करवा रहा हूं। आज ये हमारा चौथा पेपर है, तीन पेपर हमने करवा दिए और चौथे पेपर का रीजनिंग का पार्ट जो है वो मैंने आपको सोल्व करवा दिया। आज हम बात कर लेते हैं मैथमेटिक्स की। शुरुआत करते हैं इसके क्वेश्चंस की कि भाई 12 सेंटीमीटर भुजा वाले घन से काटे जा सकने वाले सबसे बड़े लंबवर्तीय शंकु। अब समझना इसको आप, मेंसुरेशन का सवाल है ये कि भाई एक बहुत बड़ा घन था इस तरीके से, ये एक घन है और इस घन से काटे जा सकने वाले सबसे बड़े लंबवर्तीय शंकु। देखो शंकु कटेगा कैसे, इसमें से शंकु कटेगा, इसका ये कोई बीच वाला पॉइंट अपने को लेना पड़ेगा और इसके जो चारों बिंदु हैं इनको अगर मैं मिला दूं तो ये एक इस तरीके से जो है वो शंकु जो है वो हमारा काटा जा सकेगा। ठीक है, ये इस तरीके से, ये यहां से यूं इस तरीके से ये काटा जा सकता है। तो आपसे ये कहा था कि सबसे बड़े लंबवर्तीय शंकु का आयतन क्या होगा। शंकु का आयतन क्या होता है पहले तो मुझे ये बताइए आप। शंकु का जो आयतन होता है वो होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच। तो भाई एक बटा तीन, पाई का मतलब होता है बाईस बटा सात। अच्छा रेडियस देखो क्या होगी भाई, ऊंचाई तो हाइट जो होगी घन की सभी भुजाएं जो है वो बराबर होती है, सभी फलक बराबर होते हैं, तो घन की हाइट जो हो जाएगी वो तो हो जाएगी बारह। और जब आप इसको ऐसे रेडियस लोगे इसकी तो भाई वो भी जो है वो भी बारह ही होगी, लेकिन इसका व्यास बारह होगा तो रेडियस जो है वो छह हो जाएगी आपकी, त्रिज्या जो है वो छह हो जाएगी। तो भाई छह गुणा छह और एच जो है वो आ गया बारह। काटा पीटी कर लीजिए आप, तीन दूने छह, फिर छह दूने बारह, बारह बारह एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस दूने दो सौ अट्ठासी, दो सौ अट्ठासी को गुणा कर लीजिए ग्यारह से, भाग दे दीजिए सात का, आठ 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 सोलह छः एक और आठ दस और एक ग्यारह एक तीन बटे में सात, ये आ जाएगा सात चौक अट्ठाईस, कितना बच गया यहाँ तीन, सात पंजे पैंतीस और यहाँ बच गया सात दूने चौदह, तो चार सौ बावन पॉइंट कुछ आ रहा है, तो यही हमारा आंसर होगा। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, छह अंडर रूट दो सेंटीमीटर की भुजा वाले एक वर्ग को एक वृत्त में उत्कीर्ण किया गया है। एक वर्ग था और इसको जो है वो इस तरीके से एक वृत्त में इसको जो है वो डाला गया है और आपसे ये पूछा है इसकी जो वर्ग की भुजा थी वो छह रूट दो होती है। अच्छा, इसका जो विकर्ण होता है क्या वो इसका अंडर रूट दो गुणा नहीं होता?
जो भी वर्ग होता है, जैसे देखो जिसमें ये भुजा ए है, ये भुजा भी ए है, तो ये एक पाइथागोरस, एक समकोण त्रिभुज बन गया। इसमें जब आप पाइथागोरस लगाओगे तो भाई ये आधार हो गया, ये लंब हो गया, तो ये वाली जो भुजा है, मान लेते हैं ये ए है, ये बी है, ये जो भुजा है इसका स्क्वायर जो है वो A square plus A square के बराबर होगा। तो भाई ये टू ए स्क्वायर हो जाएगा। यहां से अगर मैं ए बी की बात करूं, रूट हटा दूं, अगर ये स्क्वायर हटाना चाहूं तो रूट ले लूं दोनों तरफ, यहां हो जाएगा ए बी बराबर अंडर रूट दो और ये ए, ए मतलब हमने भुजा ही माना था इसको। तो आप ध्यान रखिएगा जब भी आपसे ये पूछा जाए, ठीक है, जब भी आपसे ये पूछा जाए कि भाई जो वर्ग है उसकी जो भुजा है विकर्ण जो है उससे रूट टू गुना होता है, तो ये हो जाएगा रूट दो रूट दो गुणा हो जाएंगे आपस में, तो ये बारह आ जाएगा भाई, ठीक है। अब आपसे क्या पूछा है, आपसे पूछा है वर्ग को छोड़कर वृत्त का क्षेत्रफल आपको बताना था। तो भाई वर्ग का क्षेत्रफल तो कितना होगा मुझे बताओ आप। वर्ग का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है भुजा स्क्वायर, भुजा गुणा भुजा, तो भुजा है इसकी छह अंडर रूट दो, इसको गुणा कर देंगे छह अंडर रूट दो से, तो ये आ जाएगी छह छह छत्तीस और छत्तीस दूने बहत्तर। और आपसे कहा है वृत्त का क्षेत्रफल, भाई ये वाला एरिया पूछा है आपसे, ये जो खाली रह गया ना ये वाला एरिया आपसे पूछा है। आप बताओ वृत्त जो होता है, वृत्त का एरिया क्या होता है? वृत्त का एरिया जो है वो क्या होता है? वो होता है पाई आर स्क्वायर. भाई पाई मतलब बाईस बटा सात, रेडियस जो होगी इसकी, देखो अगर ये पूरी बारह है तो रेडियस छह नहीं हो जाएगी इसकी, छह गुणा छह, तो भैया आ जाएगा छह छह छत्तीस, छत्तीस दूने बहत्तर, और बहत्तर गुणा ग्यारह करोगे तो ये सात नौ दो, सात का भाग दे लो इसमें, सात एकम सात, फिर सात एकम सात, दो बच गया, सात या इक्कीस, एक सौ तेरह पॉइंट कुछ बचेगा। और इसने अपने से जो है वो निकटतम मान ही पूछा है, ठीक है। तो एक सौ तेरह में से जब आप बहत्तर घटाओगे, एक सौ तेरह में से जब आप बहत्तर घटाओगे तो ये आ गया एक, और ये सात और चार ग्यारह, तो लगभग आंसर पूछा था वो हमारा क्या आ गया इकतालीस, ठीक है। आगे चलते हैं। आपसे कहा है ये एक सिंप्लीफिकेशन का सवाल है, हम सबसे पहले इस केस में बोडमास सोल्व करेंगे। तो भाई 96 माइनस फोर ऑफ अट्ठारह माइनस तेरह प्लस चार गुणा सात। बोडमास मतलब होता है बी मतलब ब्रैकेट, ओ मतलब ऑफ, यानी सबसे पहले ब्रैकेट सोल्व करेंगे अगर कहीं आ रहा हो तो। देखो ब्रैकेट ये रहा एक, तो 96 माइनस फोर, ऑफ मतलब होता है का, और का मतलब होता है गुणा, तो भाई यहाँ अट्ठारह और तेरह ये पांच आ जाएगा, प्लस सात चौक अट्ठाईस, ये चार पंजे बीस, ninety six minus twenty plus अट्ठाईस, बीस और अट्ठाईस इन दोनों का जब अंतर लोगे तो प्लस का जो है वो आठ बचेगा, तो छियानवे प्लस आठ जो है वो आपका क्या आ जाएगा एक सौ चार, एक सौ चार जो है जहां कहीं दिखे वही हमारा आंसर है। नेक्स्ट, रेशमा अपनी आय का चौरासी परसेंट खर्च करती है यदि उसकी आय में तीस परसेंट वृद्धि होती। देखो ये सवाल जो है वो ssc gd हर बार पूछ रहा है, ये टीसीएस का जो नया पैटर्न है उस पर आधारित सारे सवाल हैं, ठीक है। तो ये हर बार पूछ रहा है, तो हमें क्या करना है देखना इसको। आय जो होती है, आय में से अगर मैं खर्चा घटा दूं आदमी का, तो ये जो आती है ये आती है बचत। तो भाई इनकम जो थी इसकी वो सौ परसेंट थी, उसमें से चौरासी परसेंट अगर इसने खर्चा कर दिया तो भाई परसेंटेज में बच गया सोलह परसेंट। यदि उसकी आय तीस परसेंट वृद्धि होती है, अब की बार उसकी जो इनकम है उसमें थर्टी परसेंट इंक्रीज हो गया, यानी ये हो गई एक सौ तीस, और बचत में चालीस परसेंट की वृद्धि होती है, बचत में चालीस परसेंट इंक्रीज होता है, सोलह का चालीस परसेंट जो होगा वो सोलह चौक चौसठ छह पॉइंट चार होगा, सोलह प्लस छह पॉइंट चार ये हो गया आपका सोलह और छह बाईस पॉइंट चार। एक बात बताओ, अब की बार एक सौ तीस ये कमा रहा है, उसमें से बाईस पॉइंट चार जो है वो खर्च कर रहा है, तो बच गया कितना, ये छह और इधर तीन और सात दस, और इधर बच गया आपका एक सौ सात पॉइंट छह। हाँ ठीक है, तो एक सौ सात पॉइंट छह जो है वो इसका खर्चा हुआ होगा, पर ये बात हो रही है सारी परसेंटेज की, ठीक है। एक सौ सात पॉइंट छह इसका खर्च हो गया। इसने ये पूछा था कि खर्चे में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, तो भाई चौरासी से ये एक सौ सात हो गया, तो सोलह तो ये और सात ये, तो तेईस पॉइंट छह रुपए जो है वो इसने बढ़ा दिए, और तेईस पॉइंट छह जो है वो बढ़ाए किस पर, वो बढ़ाए चौरासी पर। बस यही पूछा था, तेईस पॉइंट छह जो है वो इस चौरासी का कितने परसेंट है, तो उससे गुणा कर दो। सबसे पहले ये पॉइंट हटाओ तो बटे में आ जाएगा जीरो, जीरो से आपका जीरो कट गया। अब किससे काटे इसको, चार से काट लेते हैं, चार दूने आठ, चार एकम चार, चार पंजे बीस, चार नाम छत्तीस। बस अब फाइव नाइन जीरो, इसमें आपको भाग देना था इक्कीस का, तो भाई इक्कीस दूने बयालीस, यहां बच गया सात, यहां बच गया एक और जीरो। अब इक्कीस का पहाड़ा कितनी बार बोले, तो भाई दो नाम अट्ठारह होता है, वो थोड़ा ज्यादा चला जाता है, सात बार बोल लेते हैं। अच्छा नौ बार है ना, तो आठ बार, आठ एकम आठ और आठ दूने सोलह, एक सौ अड़सठ, ये आ गया दो, अट्ठाईस पॉइंट कुछ आएगा। अच्छा अगर दो आया है तो भाई अब इसके आगे एक जीरो लगा लेंगे, पॉइंट लगाया, भाग नहीं जा रहा तो फिर जीरो लगा लेंगे, ठीक है। तो अट्ठाईस पॉइंट जीरो नाइन इतना आएगा, तो वो अट्ठाईस पॉइंट एक के बराबर हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला सवाल मेरा, किसी बस की चाल प्रत्येक एक घंटे बाद चार किलोमीटर बढ़ाई जाती है, हर घंटे बाद चार किलोमीटर बढ़ा रही है और पहले घंटे में तय की गई दूरी पचपन किलोमीटर, यानी फर्स्ट आवर जो था उसमें पचपन किलोमीटर, सेकेंड आवर में जो है वो पचपन और चार उनसठ, ऐसे ही थर्ड आवर में जो है वो उनसठ और चार तिरसठ, और इस तरीके से बढ़ती जाती है। और आपसे पूछा है तेरह घंटे में, तेरह घंटे में कितनी दूरी तय कर लेगा ये। अब बताओ मुझे आप, हर घंटे में अगर चार चार घंटे बढ़ती जा रही है, तेरह घंटे हैं टोटल, पहला घंटा ये चल चुकी है, यानी इसने शुरुआत कर दी यहां से लेके यहां तक, पहला घंटा ये चल चुकी, तो भाई अब जो ये प्रोसेस लगेगा चार चार घंटे बढ़ने का, ये क्या बारह घंटे तक नहीं लगेगा? क्योंकि एक घंटा तो ये ऑलरेडी चल चुकी। तो हम क्या करेंगे, हम ये देख लेंगे कि ये तेरह घंटे बारह घंटे में चार चार की स्पीड से कितना बढ़ गए, तो बारह गुणा चार यानी अड़तालीस घंटे जो है वो बारह घंटे तेरह घंटे बाद में जो है वो बढ़ जाएगी। तो स्पीड पहले थी पचपन, और पचपन और अड़तालीस को अगर मैं जोड़ दूं, आठ पाँच तेरह तीन एक पाँच चार नौ और एक दस, यानी सबसे लास्ट आवर जो होगा, ये जो तेरहवा घंटा होगा, इसमें इसकी जो स्पीड रही होगी वो एक सौ तीन रही होगी। और इन सब का टोटल आपसे पूछा है कि अगर इन सबको जोड़ दें तो बताओ, इस डैश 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 का मतलब है तिरसठ चार सड़सठ फिर सड़सठ चार इकहत्तर, इस तरीके से इन सबको अगर जोड़ दें तो क्या होगा। तो भाई इसको कैसे करें, ये सब आपको दिख रहे हो तो ये समांतर श्रेणी में है, ये समांतर श्रेणी में है, और समांतर श्रेणी में जो सम ऑफ होता है एन नंबर्स का वो होता है एन बटा दो, two A plus N minus one into D. N होता है जितनी संख्याएं होती है, तो हमारे पास तेरह संख्याएं हैं, तेरह बटा दो, टू ए मतलब होता है प्रथम पद, ए का मतलब जो होता है वो होता है प्रथम पद, तो भाई ए आ गया अपना पचपन प्लस एन माइनस वन यानी तेरह माइनस एक, और डी मतलब होता है सार्वंतर, सार्वंतर इनके बीच का अंतर, सब में चार चार का अंतर है तो चार आ जाएगा। यहां से आप देखो ये छह पॉइंट पांच आ गया, या मत काटो इसको अभी, छोड़ो आप, तेरह पचपन दूने एक सौ दस प्लस देखो ये बारह बचेगा और बारह चौक अड़तालीस आ जाएगा। आगे देखो तेरह बटा दो गुणा एक सौ दस और अड़तालीस कितना होगा एक सौ अट्ठावन, और एक सौ अट्ठावन को अगर मैं दो से भाग दे दूं तो दो सत्ते चौदह, दो नौ अट्ठारह, नौ तिया सत्ताईस, यानी इकाई का अंक जो होगा मेरा होगा एक, और आप इसको गुणा करोगे तो एक हजार सत्ताईस आ जाएगा। यही मेरा आंसर है। आगे चलते हैं। श्री जुगल किशोर ने एक निश्चित राशि को साधारण ब्याज पर चार साल के लिए इस प्रकार निवेशित किया कि तीन बटा सात राशि सात परसेंट वार्षिक ब्याज दर पर, दो बटा पांच राशि नौ परसेंट ब्याज दर पर और शेष राशि। अब हमें इसने राशि नहीं बताई तो हम राशि क्या माने, साधारण ब्याज के जो सवाल होते हैं उनमें हम जनरली सौ मान लेते हैं, लेकिन सौ में क्या सात का भाग जाता है? नहीं जाता। तो हम कोई ऐसी संख्या मान लेते हैं कि जिससे जो है सात का भाग भी चला जाए और पांच का भाग भी चला जाए। तो हम मान लेते हैं वो सात पंजे पैंतीस। लेकिन पैंतीस मानने से हुआ क्या कि इसका जब तीन बटा सात निकालोगे, पैंतीस का जब तीन बटा सात निकालोगे आप, तो ये हो जाएगा सात पंजे पैंतीस और इसका जो आंसर आएगा वो आएगा आपका पंद्रह। तो भाई पंद्रह का फिर जो है वो सात परसेंट निकालना भारी हो जाएगा। तो क्यों ना हम ऐसी डिजिट मान लें कि जिसमें अगर कुछ परसेंटेज भी निकालें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हमने मान लिया पैंतीस सौ रुपये टोटल रकम थी इसके पास। अब इसने क्या किया, चार साल के लिए निवेशित किया। तो भाई पहली राशि जो तीन बटा सात थी, यानी पैंतीस सौ का तीन बटा सात हम लोग जो है वो निकाल लेते हैं। पैंतीस सौ का तीन बटा सात कितना हुआ, पांच सौ, पांच तिया पंद्रह सौ, यानी पहली रकम जो थी वो थी पंद्रह सौ। दूसरी रकम क्या होगी, दूसरी रकम के लिए आप देखो दो बटा पांच भाग, यानी इसी पैंतीस सौ का दो बटा पांच भाग, पांच सात पैंतीस, सात दूने चौदह सौ। हमने टोटल माना था पैंतीस सौ, उसमें से पंद्रह सौ आ गया और चौदह सौ आ गया, तो पंद्रह सौ और चौदह सौ उनतीस सौ हो गया। अब बच गया कितना, छह सौ रुपए, यानी लास्ट रकम मेरी बच गई छह सौ रुपए। अब ये कह रहा था पहला पार्ट जो है, पहला पार्ट इसने सात परसेंट पे दे दिया, तो भाई पंद्रह सत्ते एक सौ पांच, यानी इसका ब्याज जो बना एक साल का वो बनेगा एक सौ पांच प्लस ये रकम जो दी इसने ये दी नौ परसेंट पे, तो चौदह नाम का एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस रुपए ब्याज के इस पे बनेंगे। और ये रकम जो दी वो दी ग्यारह परसेंट पे, तो ग्यारह छह छियासठ रुपए इस पे बनेंगे। यानी मैं ये कह सकता था कि एक वर्ष का जो ब्याज बना टोटल वो बनेगा छह और छह बारह और पांच सत्रह के साथ हासिल एक, और सात और दो नौ, एक और दो, यानी दो सौ सत्तानवे रुपए जो मेरा ब्याज बना वो बना एक साल का। लेकिन ये कह रहा था चार साल के लिए उधार दी इसने पूरी रकम, तो भाई चार साल को अगर इसको मैं चार से गुणा कर दूं तो ये कितना आ जाएगा, सात चौक अट्ठाईस के आठ हासिल एक, नौ चौक छत्तीस और एक सैंतीस के साथ हासिल तीन, चार दूने आठ और तीन ग्यारह, ये सात चौक अट्ठाईस के आठ हासिल दो, नौ चौक छत्तीस और दो अड़तीस, ग्यारह सौ अट्ठासी रुपए जो है वो इसको ब्याज के मिले। जबकि ग्यारह सौ अट्ठासी की वैल्यू सवाल में आपको जो दे रखी है वो ग्यारह अट्ठासी जीरो है। तो जब इसका दस गुना है तो भाई जो रकम रही होगी आपके पास जो आपने मानी पैंतीस सौ, उसका भी दस गुना ही आपको मिला होगा, जो कि मिला है आपका पैंतीस हजार। तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पैंतीस हजार। अब दोस्तों ये था इसका पूरा बेसिक, अगर इसको आप डिटेल से करते तो। लेकिन मैं कहता हूं ये सवाल पांच सेकंड से ज्यादा का नहीं था। अब वो कैसे नहीं था देखना आप।
ये कह रहा था चार साल के लिए दिया, अच्छा इसके बटे में सात आ रहा है, इसके बटे में पांच आ रहा है, यानी मेरी कोई ना कोई ऐसी कोई मूल रकम जो रही होगी वो इस तरीके की रही होगी जिसमें सात का भाग भी जाए और पांच का भाग भी जाए। तो भाई पांच का भाग तो सब में जा रहा है इनमें। अगर मैं बात करूं सात से डिवाइड करने की, तो क्या ये सात से डिवाइड हो रही थी? नहीं हो रही थी। ये हो रही थी? नहीं हो रही थी। ये नहीं हो रही थी? नहीं हो रही थी। यानी मेरा आंसर क्या आ जाता? सीधा पैंतीस सौ आ जाता। नेक्स्ट, एक विलयन में अल्कोहल और जल की सांद्रता चार अनुपात तीन है। चार अनुपात तीन जो है वो इनकी सांद्रता है और ये कुल विलयन जो है वो साढ़े तीन सौ एम एल है। कितना पानी मिलाने पर विलयन में अल्कोहल और जल के अनुपात जो है वो पांच अनुपात छह हो जाए। अब देखो अगर ये साढ़े तीन सौ है तो पहले इसके सात हिस्से करो, उसमें से ये अलग निकाल लेते हैं, ये अलग निकाल लेते हैं। जब चार से गुणा करेंगे तो ये पचास पांच चौक दो सौ, यानी इसमें अभी आज की डेट में दो सौ लीटर तो अल्कोहल है, अल्कोहल है और जल ये एल ये जे एल ये है डेढ़ सौ, टोटल साढ़े तीन सौ हो गया। अब ये क्या कह रहा था, ये कह रहा था साढ़े तीन सौ एम एल में कितना पानी और मिलाया जाए, यानी मिलाना इसको केवल पानी है, पानी और मिलाया जाए कि भैया अनुपात क्या हो जाए इनका, पांच अनुपात छह हो जाए। एक बात बात बताओ, एक बात आप बताओ कि जब एल्कोहल 200 ml पहले था, अब भी 200 ml ही है, तो इसको तो हमने छेड़ा ही नहीं, तो भाई ये जो 200 है ये वैल्यू हो गई अगर पांच की, तो भाई छह की वैल्यू बताओ, पांच चौक बीस, चार छंग चौबीस, यानी अभी जब ये 240 होगा तब जाके ये अनुपात बैठेगा। तो भाई डेढ़ सौ से ये 240 हो गया तो क्या नब्बे नहीं बढ़ गए? नब्बे बढ़ गया। यही हमारा आंसर था। ये फिर आपका सिंप्लीफिकेशन का सवाल आ गया, बोडमास फिर लगा देंगे इसमें, तो तीन ऑफ मतलब गुणा पांच दूने दस और एक ग्यारह बटा दो प्लस छह भाजक पांच माइनस दो ऑफ यानी दो गुणा और तीन और बटे में आ जाएगा आपका चार। ऐसे ही बटे में देखा जाए तो एक प्लस तीन और ये इसके बटे में है भाई, ये इसके बटे में है, चार एकम चार और एक पांच बटा चार, ये आ जाएगा पांच और बटे में चार आएगा, इसको ऊपर भेज देते हैं, यहां आ जाएगा ऑफ फाइव यानी गुणा में आ जाएगा पांच माइनस तीन तिया नौ और एक दस बटा तीन, तीन तिया नौ और एक दस बटा तीन, ऑफ मतलब गुणा दो और इसके बटे में फिर पांच आ जाएगा। काटा पीटी कर लो, देखो जो जो कट रहा है, जैसे दो से ये कट गया दो बार, ऐसे ही पांच से ये कट गया पांच बार, और पांच दूने दस, यानी ऊपर बच गया आपका ग्यारह तिया तैतीस बटा दो।
प्लस छह बटा पांच माइनस तीन बटा दो। ऐसे ही बटे में देखूं तो एक प्लस ये तीन चौक बारह था तो ये हो गया तेरह, तेरह माइनस दो दूने चार बटा तीन। यहां से आप एलसीएम ले लीजिए, ऊपर जब आप एलसीएम लोगे तो वो आएगा दस, तो भाई दो पंजे दस और तैतीस पंजे जो हो जाएगा पांच तीन पंद्रह, पंद्रह एक सौ पैंसठ और प्लस पांच दूने दस तो दो छंग बारह आ जाएगा, माइनस देखो दो पंजे दस, दो का भाग देंगे इसमें और फिर जो बच गया उसको जितनी बार भाग चला गया तीन से गुणा कर देंगे तो पांच तिया पंद्रह बटे में देखो तीन से इधर यहां बटे में एलसीएम लेंगे तीन, तो तीन तेरह तिया उनचालीस, उनचालीस माइनस चार, ये इससे गुणा होगा ये इससे गुणा होगा, गुणा कर देते हैं एक सौ पैंसठ और बारह, या आप बारह को जब आप पंद्रह में से घटाओगे तो यहाँ माइनस का तीन बचेगा, तीन इसमें से घटाओगे तो एक सौ बासठ आ जाएगा। इसको गुणा करना था तीन से, ऐसे ही बटे में दस गुणा ये चार पैंतीस आ जाएगा। कौन कौन किससे कट रहा है, अगर मैं दो से काटूं तो दो आठ सोलह, दो एकम दो, दो पंजे दस, बस यही कट रहा है, कोई बात नहीं। आप इसको गुणा करो तीन, तीन आठ चौबीस बटे में पांचम पच्चीस की पांच हासिल दो, पांच तीन पंद्रह और दो सत्रह, दो सौ तियालीस बटा एक सौ पिचहत्तर, ये जो है ये मेरा आंसर है। ठीक है, आगे चलते हैं। एक इसी काम को टाइम एंड वर्क हमारा अभी चल रहा है और बहुत अच्छे से हम लोग इस पर मेहनत कर रहे हैं। आप किसी भी सवाल में आपको जिंदगी में समस्या आनी है नहीं अगर आपने वो देख ली तो, ठीक है। एक इसी काम को आठ दिन में ए जो कर रहा है वो कर रहा है आठ दिन में, बी उसी काम को बारह दिन में खत्म कर रहा है, सी की सहायता से वे इस काम को चार दिन में, यानी ए बी और सी अगर ये तीनों यार मिल जाएं तो चार दिन में खत्म कर देंगे। तो सबसे पहला काम तो एलसीएम लेना है, तो बारह दूने चौबीस एलसीएम आ गया, ये आठ तिया चौबीस, ये बारह दूने चौबीस और ये चार छंग चौबीस, ये जो आई ये आ गई हमारी स्पीड। मैंने कहा था कि जब मैं चैप्टर खत्म कर दूंगा उसके बाद तो आपको इनमें दिक्कत आएगी नहीं। क्या पूछा था इसने, पूछा था सी अकेले जो है वो कितने दिन में कर देगा, तो भाई चौबीस काम है, चलो छोड़ो इसी में निपटा देते हैं। आप बताओ इन तीनों की मिलाकर स्पीड है छह की, ए और बी की स्पीड आ गई तीन की, यानी इसकी स्पीड तीन की, इसकी दो की, तो तीन दो पांच, और सी की कितनी होनी चाहिए थी, सी की जो स्पीड होनी चाहिए थी वो होनी चाहिए थी एक, तो सी की स्पीड जो आ गई वो आ गई एक। चौबीस काम करना था एक की स्पीड से, तो कितने दिन में निपटा देगा, चौबीस दिन में। यही हमारा आंसर था। नेक्स्ट, साधारण ब्याज पर उधार दी गई किसी राशि पर तीन साल बाद का मिश्रधन, तीन साल का जो अमाउंट है वो है इसमें सात सौ पंद्रह, और उसके अगले पांच वर्ष की अवधि, अगले पांच साल यानी तीन और पांच आठ साल, आठ साल का जो अमाउंट है वो है नौ सौ नब्बे। तो भाई इनके बीच में जो ब्याज बना होगा, भाई आप किसी को भी जब मूल रकम उधार देते हो तो मूल पर जो वृद्धि होती है वो ब्याज में होती है, मूल पर तो वृद्धि होती नहीं है। तो ये जो बना बीच में ये पांच साल का जो इंटरेस्ट आ जाएगा, वो जो इंटरेस्ट आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, नौ सौ नब्बे में से सात सौ पंद्रह घटा लीजिए आप, नौ सौ नब्बे माइनस सात सौ पंद्रह, ये आ जाएगा पांच एक आठ नौ दो, दो और सात नौ, दो सौ पिचहत्तर जो है वो आपका पांच साल का इंटरेस्ट आ जाएगा। क्या इसमें मैं एक साल का इंटरेस्ट पता नहीं कर सकता? साधारण ब्याज जो होता है उसमें हर साल इंटरेस्ट बराबर बराबर होता है। तो भाई यहां से एक साल का जो इंटरेस्ट आ जाएगा वो आ जाएगा मेरा दो सौ पिचहत्तर और बटे में पांच, तो पांच हम पच्चीस और पांच हम पच्चीस, यानी पचपन रुपए एक साल का इंटरेस्ट बना है। ये जो रकम है क्या इसमें तीन साल का इंटरेस्ट जमा नहीं है? तीन साल का इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है। तो भाई यहां से अगर मैं देखूं तो तीन साल का जो इंटरेस्ट बनेगा, तीन साल का जो इंटरेस्ट होना चाहिए वो कितना होना चाहिए, पचपन गुणा तीन, पांच तीन पंद्रह की पांच हासिल एक, पंद्रह और एक सोलह, यानी एक सौ पैंसठ रुपए जो है वो मेरा तीन साल का इंटरेस्ट है। वो अगर मैं इसमें से घटा दूं तो मुझे मूल रकम मिल जाएगी, यानी सात सौ पंद्रह माइनस एक सौ पैंसठ, तो जीरो, छह और पांच ग्यारह, एक दो, दो और पांच सात, साढ़े पांच सौ रुपए जो है वो मुझे मिल जाएगा क्या, प्रिंसिपल। ठीक है, आगे चलते हैं। किसी वस्तु को, ये बहुत अच्छा सवाल था, किसी वस्तु को तीन सौ पिचहत्तर में बेचने पर एक व्यक्ति को इतनी राशि प्राप्त होती है कि प्रतिशत लाभ क्रय मूल्य के बराबर हो जाता है। प्रतिशत लाभ क्रय मूल्य के बराबर हो जाता है, यानी अगर इसका कॉस्ट प्राइस सौ रुपए था तो इसको परसेंटेज प्रॉफिट जो हो रहा था वो भी सौ परसेंट हो रहा था। अगर इसके कॉस्ट प्राइस डेढ़ सौ होती तो इसको परसेंटेज प्रॉफिट भी जो है वो डेढ़ सौ परसेंट होता। अगर इसकी कॉस्ट प्राइस दो सौ होती तो इसको परसेंटेज प्रॉफिट भी जो होता वो कितना होता, वो दो सौ परसेंट ही होता। तो कैसे करें इस सवाल को? इस सवाल को करने का एक तरीका तो ये है, ये था कि भाई प्रतिशत लाभ क्रय मूल्य के बराबर हो जाता है। अच्छा, लाभ कब होता है? लाभ होता है जब वस्तु का विक्रय मूल्य जो है वो क्रय मूल्य से ज्यादा हो। इन दोनों का अंतर निकाल लें और ये कर लें। लाभ का फॉर्मूला जो होता है वो निकालने का ये होता है, यानी अगर आपने कोई चीज सौ की थी और एक सौ बीस में बेच दी, इसका मतलब आपने ज्यादा में बेची तो बीस रुपए का प्रॉफिट हुआ, या आपने एक सौ बीस में से सौ को घटा लिया, कितने पर हुआ, सौ पर, और गुणा कर दिया आपने सौ से, तो भाई परसेंटेज प्रॉफिट जो हुआ वो क्या एसपी माइनस सीपी बटे में सीपी गुणा हंड्रेड, इसी से आया क्या?
तो परसेंटेज प्रॉफिट जो था वो अगर x था तो एसपी जो था हमारा 375 दिया हुआ था, तो ये भी x ही है। यानी अगर परसेंटेज में 20% का फायदा हो रहा है तो क्रय मूल्य भी 20 ही रहा होगा, और बटे में x गुणा 100, इसको जब आप सोल्व करेंगे तो ये x इधर चला जाएगा, ये x स्क्वायर हो जाएगा, ये तीन सौ पिचहत्तर डबल जीरो माइनस सौ एक्स हो जाएगा। इससे आप इसको सोल्व कर लो, द्विघात समीकरण बन रही है। पहला तरीका तो था इसका ये। दूसरा क्या हो सकता था इसमें, आप इसको ऑप्शन से देख लेते हैं कि भाई पहला ऑप्शन मेरे पास 200 है, अगर मैं 200 पे 200% प्रॉफिट देखूं तो भाई 200 का 100% ही, 200 का 200% जो होगा वो 200 ही होगा, तो 200 प्लस 200 ये तो 400 हो गया, ये तो मेरा आंसर नहीं हो सकता। अगला देखते हैं 250 का 250%, जब भाई 200 का 200% ही ज्यादा निकल रहा है तो 250 का 250% तो बहुत ज्यादा निकल जाएगा, ये भी नहीं हो सकता। अच्छा 160 का 160%, 160 का 160% परसेंटेज मतलब होता है बटे में 100, परसेंटेज जो होता है वो होता है बटे में 100, 160 गुणा 160 बटे में 100, जीरो से जीरो कट गया, जीरो से जीरो, सोलह सोलह दो सौ छप्पन, ठीक है। तो 160 में आपको 256 जोड़ना था, इकाई का अंक छह आ रहा है, इसका मतलब ये नहीं हो सकता, इसका मतलब मेरा आंसर जो है वो 150 ही है। अच्छा अब इस सवाल को, ये एक तरीका तो ये हो गया ऑप्शन से करने का, क्योंकि आप 150 का जब 150% निकालोगे बटे में 100, जीरो से जीरो, ये जीरो से जीरो, पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस हो जाएगा। जब इसमें आप 150 जोड़ोगे तो 5 7 और 3, 375 आ गया। वैसे आप हमेशा ध्यान रखा करो कि इसका जो इकाई का अंक है, जैसे 5 है तो 5 को जब मैं 5 से गुणा करूंगा तो 5 आ जाना चाहिए था, जैसे इसको 5 से 5 से गुणा करूंगा तो 5 आ जाएगा, लेकिन इसमें नहीं आएगा, इसमें नहीं आएगा, दोनों देखते ही कट जाते हैं हमारे, ठीक है। आगे चलते हैं। श्यामलाल अपनी वस्तुओं पर 35% अधिक मूल्य अंकित करता है, यानी अगर 100 की चीज थी, अगर 100 की चीज थी तो ये 135 में बेच रहा है और उसके बाद 5% डिस्काउंट दे रहा है, इसके बाद जो है वो 5% का इस पर डिस्काउंट दे रहा है। भाई 135 का 5% कितना हो गया, 135 का 5% जो होगा वो हो जाएगा, देखो 5 से काट लो इसको 20 बार, फिर 2 से काट, अच्छा छोड़ो आप तो इन दोनों को गुणा कर लो, पाँच पच्चीस की पांच हासिल दो, पाँच पच्चीस की पांच हासिल दो, पांच तीन पंद्रह और दो सत्रह, एक पांच और एक छह, और बटे में 100 था तो 2 छोड़ के पॉइंट, यानी छह पॉइंट पिचहत्तर रुपए जो है उतने का इसने डिस्काउंट दे दिया। तो भाई 135 में से अगर मैं छह पॉइंट पिचहत्तर घटा लूं तो मैंने बेची कितने में, मैं है वो आ जाएगा मेरा सेलिंग प्राइस आ जाएगी, ये बच गया 25, ठीक है, यहां बच गया 4 6 8 14, 128.25 में जो है उसने वो चीज बेची थी, तो ली थी भाई 100 में, बेच दिए 128.25 में, 28.25 जो है उसका प्रॉफिट हो गया।
एक धन, निश्चित धनराशि पर 6.4% वार्षिक ब्याज की दर से तीन सही तीन बटा चार वर्षों में प्राप्त साधारण ब्याज। भाई सिंपल इंटरेस्ट दे रखा है आपको अट्ठारह सौ छियानवे, टाइम जो दे रखा है तीन सही तीन बटा चार साल दे रखा है, और रेट ऑफ इंटरेस्ट जो दे रखी है वो दे रखी है छह पॉइंट चार परसेंट। समान राशि पर, यानी मूल रकम जितनी यहां थी, हमें नहीं पता यहां कितनी थी, जितनी यहां थी उतनी यहां है। समान राशि और समान ब्याज दर, समान ब्याज दर यानी रेट ऑफ इंटरेस्ट यहां भी जो है वो छह पॉइंट चार परसेंट ही है। और टाइम जो दे रखा है वो दे रखा था आपको छह से एक बटा चार वर्ष। प्राप्त मिश्रधन यानी अब की बार अमाउंट पूछा है आपसे, मूल रकम तो है ही, उसके साथ में आपको सिंपल इंटरेस्ट और जोड़ के देखना था। तो भाई यहां से अगर प्रिंसिपल पता करना चाहूं तो क्या एस आई गुणा सौ और बटे में रेट इंटू टाइम हो जाएगा क्या? ये हो जाएगा अट्ठारह सौ छियानवे और गुणा सौ बटे में देखो रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है सिक्स पॉइंट फोर और टाइम जो लग रहा था चार तीन बारह, बारह और तीन पंद्रह बटा चार गुणा आ जाएगा चार ऊपर। यहां से आप काटा पीटी कर लो, पॉइंट हटाओ तो ऊपर जीरो लगा दो। किससे काटे? पांच से काट लेते हैं, पांच तीन पंद्रह, पांच अट्ठे चालीस, आठ आठ चौसठ, आठ दूने सोलह, आठ दूने सोलह, दो बच गया तो ये उनतीस हो गया, आठ तीन चौबीस और आठों सातों छप्पन। अब तीन से कट जाएगा, तीन सात इक्कीस और तीन नाम सत्ताईस, तो भैया आ जाएगा आपका सात हजार नौ सौ। यानी मेरी जो आ, मूल रकम आई वो आ गई सात हजार नौ सौ। यहाँ आपको अमाउंट पता करना था, तो भाई अमाउंट के लिए पहले सिंपल इंटरेस्ट पता कर लेते हैं, क्योंकि अमाउंट जो होता है वो प्रिंसिपल प्लस सिंपल इंटरेस्ट होता है। तो सिंपल इंटरेस्ट पता कर लेते हैं, वो होता है आपका पीआरटी बटा सौ। प्रिंसिपल जो है वो आ गया सात हजार नौ सौ, रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है <clears throat> वो है छह पॉइंट चार, टाइम है छह चौक चौबीस और एक पच्चीस बटा चार, और गुणा में आया आपके सौ, चार सौ डबल जीरो से तो डबल जीरो कट गया, ये पॉइंट हटाएंगे तो एक जीरो और लगा देंगे, पाँच चम पच्चीस, पाँच दूने दस, दो से काटा बत्तीस बार, चार आठ बत्तीस, आठ पंजे चालीस, चालीस की जीरो, चार नाम छत्तीस की छह हासिल तीन, और चार सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस और तीन इकतीस, इकतीस सौ साठ जो है वो मेरा इंटरेस्ट आ गया यहाँ से। तो भाई अमाउंट जो हो जाएगा वो हो जाएगा सात हजार नौ सौ प्लस इकतीस सौ साठ, तो जीरो छः नौ और एक दस की जीरो हासिल एक, सात तीन दस और एक ग्यारह, ग्यारह हजार साठ रुपये जो है वो मेरा मिश्रधन हो जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं।
उन्नीस संख्याओं का औसत जो है, थोड़ा सा कैलकुलेटिव पेपर था ये, उन्नीस संख्याओं का औसत जो है वो अट्ठावन है। उन्नीस संख्याओं का जो एवरेज है वो है आपके पास अट्ठावन। तो भाई इनका योग कितना हो जाएगा, उन्नीस गुणा अट्ठावन कर लेंगे हम। तो देखो उन्नीस अट्ठे एक सौ बावन, ये दो पंद्रह, उन्नीस पाँच पिचानवे और पाँच सौ, एक सौ दस दो, ठीक है। उसके बाद इसने कहा प्रथम बारह संख्याओं का औसत जो है वो ये है। तो भाई बारह संख्याएं जो है शुरुआत की बारह संख्याओं का जो एवरेज आपको दे रखा था वो दे रखा था इसने तिरसठ पॉइंट छह, तिरसठ पॉइंट छह। तो भाई इनका योग जो आ जाएगा, राशियों का योग जो होता है एवरेज को जितनी संख्याएं हैं उससे गुणा कर दें हम, तो तिरसठ पॉइंट छह इसको गुणा करो आप बारह से, भाई बारह छह बहत्तर की दो हासिल सात, बारह छत्तीस और सात तियालीस, तियालीस की तीन हासिल चार, बारह छह बहत्तर और चार छिहत्तर, ये आ गया। फिर इसने कहा कि अंतिम आठ संख्याएं, आठ संख्याओं का जो एवरेज आ जाएगा वो आ जाएगा हमारा कितना, पचपन पॉइंट एक। तो भाई यहां से योग पता कर लें, राशियों का योग कितना होगा, पचपन पॉइंट एक गुणा कर लेते हैं आठ से, भाई आठ एकम आठ, आठ पंजे चालीस की जीरो हासिल चार, आठ पंजे चालीस और चौवालीस, चार सौ चालीस। अब एक बात बताओ, संख्याएं उन्नीस थी टोटल, तो बारह तो ये हो गई और आठ ये हो गई, तो ये तो संख्याएं बीस हो गई। इसका मतलब कोई ना कोई संख्या ऐसी थी जो कि डबल थी, और वो कौन सी संख्या, कौन सी संख्या थी? देखो इसने कहा शुरुआत की बारह संख्या और लास्ट की आठ संख्या, इसका मतलब यहां जो बारहवीं संख्या थी वो डबल थी, तो वो पता कर लेते हैं हम, यानी बारहवीं संख्या जो है वो क्या होगी। तो भाई ये जो ग्यारह सौ दो है इसमें से इन दोनों को घटा दें, सात सौ तिरसठ पॉइंट दो प्लस चार सौ चालीस पॉइंट आठ, इन दोनों को जो है हम घटा देते हैं इसमें से, ग्यारह सौ दो माइनस क्या आ जाएगा आठ दो दस की जीरो हासिल एक, तीन और एक चार, और छः और चार दस की जीरो हासिल एक, सात और चार ग्यारह और एक, एक मिनट, हाँ ठीक है। बारहवीं संख्या जो आएगी वो इनको इसमें से घटाने पर आ जाएगी, तो बारह सौ चार इसमें से घटा देते हैं तो ये आ जाएगी हमारी एक सौ दो, यानी इन दोनों का जो अंतर होगा वही हमारा वो संख्या होगी, क्योंकि इनमें बारहवीं संख्या जो है वो जुड़ी हुई थी, तो एक सौ दो जो है वो हमारी बारहवीं संख्या आ गई। अब हमें चाहिए जो शेष संख्याएं हैं उनका औसत, क्योंकि इसने यही कहा है कि बारहवीं संख्या को आप इसमें से घटा दो, तो भाई ग्यारह सौ दो जो है उसमें से एक सौ दो जो थी वो बारहवीं संख्या थी, तो जो शेष संख्याएं हैं उनका योग कितना आ गया हमारे पास, शेष संख्याओं का योग आ गया हमारे पास नौ सौ। और आपको एवरेज बताना था तो भाई राशियों का योग बटा राशियों की संख्या, ठीक, हजार, ठीक है। तो एक हजार जो है उसमें आप भाग देकर देख लीजिए अट्ठारह का, अठारह पंजे नब्बे, फिर दस बच गया, अठारह पंजे नब्बे, यानी पचपन पॉइंट कुछ आएगा, पचपन सही, तो पचपन सही पांच बटा नौ जो है वो हमारा आंसर आ जाएगा। आगे चलते हैं, एक कक्षा परीक्षा में 35 छात्रों का औसत जो है वो 46 था। 35 छात्र टोटल जो थे उनका औसत 46 था, एवरेज जो था वो 46 था। ये बाद में ये पाया गया कि दोनों स्थानों पर 23 की जगह तो 33 ले लिया, 23 की जगह 33 लिख लिया इन्होंने, और 36 की जगह जो है वो इसको पढ़ लिया कितना, 30। यानी जो औसत है वो सही तो नहीं आया, कुछ ना कुछ इसमें गड़बड़ रही। लेना तो चाहिए था इनको 59, लेकिन इन्होंने ले लिया कितना, 63, यानी कि इसमें कितने का फर्क पड़ गया, 4 का। इस 4 की वजह से पूरे 35 बच्चों पे फर्क पड़ेगा। अब वो कितना फर्क पड़ेगा वो हम चेक कर लेते हैं। भाई इसने औसत लिया 46, इसका मतलब 46 तो नहीं आएगा, इससे कुछ कम आएगा, थोड़ा सा कम क्यों आएगा, क्योंकि इसने 4 ज्यादा ले लिया। तो भाई 4 में भाग दो देखे 35 का, पॉइंट लगा दिया हमने, जीरो लगा दिया, 35 एकम 35, 5 बच गया तो 50, फिर वापस 35 एकम 35, यानी पॉइंट ग्यारह जो है उसकी कमी हो जाएगी। तो 46 में से आप पॉइंट ग्यारह जब घटाओगे लगभग इसको हम भाई जब 4 में आप 35 का भाग दोगे तो देखो भाग नहीं जाता 35, ये बच गया आपका 5, आप जीरो लगा लिए, फिर वापस एक एक हो गया 35 एकम 35, तो ये पैंतीस पॉइंट एक एक है, तो ये पैंतालीस पॉइंट पैंतालीस पॉइंट यहां से आपका आ जाएगा एट नाइन, तो पैंतालीस पॉइंट आठ जो है वो हमारा आंसर आ जाएगा। चौंतीस, अड़तीस, पिचासी और पिचानवे इनके एलसीएम को इन संख्याओं के औसत से विभाजित करने पर प्राप्त शेषफल क्या होगा? तो भाई एवरेज जो होगा वो होगा इन राशियों का योग, चौंतीस प्लस अड़तीस प्लस पिचासी प्लस पिचानवे बटे में भाग दे ले हम 4 का, तो आठ चार बारह और दस बीस, बारह और दस बाईस, दो नौ दो ग्यारह और आठ उन्नीस, उन्नीस और छः पच्चीस, चार चार छंग चौबीस और चार तीन बारह, यानी तिरसठ आ गया इनका एवरेज। बात करते हैं इनके एलसीएम की, तो भाई एलसीएम कैसे पता करें, चौंतीस, अड़तीस, पिचासी और पिचानवे। सबसे पहले भाग दे लेते हैं 2 का, 17 बार, 19 बार, इसमें जाएगा ही नहीं, इसमें भी नहीं जाएगा। फिर क्या करें, फिर दे लेते हैं 17 का, 17 एकम 17, ये 19, 17 पाँच पिचासी और ये पिचानवे। अब दे लेते हैं 5 का, तो भाई 5 का भाग दिया तो 19, 1 और 5, सॉरी 19, यहां से फिर वापस 19 का भाग दे लेंगे तो ये आ जाएगा आपका 1 1 1। अब 19 और 17 जब इन दोनों को हम गुणा करेंगे तो ये आ जाएगा 18 का स्क्वायर करके एक कम कर दें इसमें से, तो ये हो जाएगा 323 और गुणा 10, 3230 जो है वो हमारा इसका एलसीएम आया। अब इसने कहा था इन संख्याओं के औसत से विभाजित करने पर, यानी इस 3230 को जो है वो हमें विभाजित करना था किससे, तिरसठ से। तो भाई छह तिया अट्ठारह, छह पंजे तीस, यानी पांच बार चला जाएगा, पांच तीन पंद्रह की पांच हासिल एक, पांच छंग तीस और एक इकतीस, पांच और आठ तेरह, दो आठ ही बचेगा, ठीक है, और आगे आ जाएगा जीरो, तिरसठ एकम तिरसठ, क्या बच गया सत्रह। और यही आपसे पूछा था कि शेषफल जो है वो क्या बचेगा। आगे चलते हैं। एक दुकानदार ने एक जींस के मूल्य को 1250 से घटाकर 1150 कर दिया। दुकानदार जो था उसने 1250 रुपए मूल्य की जो चीज थी उसको घटा के और कितने की कर दी, 1150 की कर दी। तो आपसे ये पूछा था कि इसने छूट कितनी दे दी इसको, तो भाई जीरो जीरो और ये एक, यानी सौ रुपए की जो है वो इसने डिस्काउंट दे दिया। और वो डिस्काउंट दिया कितने पे, 1250 पे। आपसे यही पूछा था दी जाने वाली छूट क्या है। जीरो से जीरो, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस सौ एक सौ, पाँच दूने दस, आठ परसेंट जो है वो इसने डिस्काउंट दे दिया इस पर। आगे चलते हैं, तीन सौ इकतालीस, चार सौ चौंतीस, छह सौ बीस का महत्तम समापवर्त्य है। तो भाई तीन सौ इकतालीस, आप इसके टुकड़े करो, महत्तम समापवर्त्य एच सी एफ का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यानी जो फैक्टर इन सब में कॉमन हो वो हमें ले लेना है। तो तीन सौ इकतालीस के टुकड़े करना, ग्यारह का भाग जा रहा है इसमें, तो ग्यारह तिया तैतीस और ग्यारह एकम ग्यारह, इकतीस। यानी इस बात की पूरी संभावना है कि या तो कॉमन ग्यारह आएगा या कॉमन इकतीस आएगा। वैसे इस पहले से आंसर दिया जा सकता था क्योंकि ग्यारह जो है वो इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है। लेकिन अगर इकतीस देखा जाए तो इकतीस तीस से पैंतीस के बीच में आता है और कोई ऑप्शन ऐसा नहीं है जिसमें इकतीस फिट है। तो आंसर तो मेरा यहीं से आ गया, आप औरों को भी चेक कर सकते थे। चार सौ चौंतीस को देखो तो इकतीस एकम इकतीस एकम इकतीस और चार से गुणा करूंगा तभी इकाई का अंक चार आएगा, यानी चौदह। ऐसे अगर देखते हैं आप छह सौ बीस को तो भाई इकतीस दूने बासठ और ये जीरो, तो भाई इसका जो एलसीएम एचसीएफ आ जाएगा वो आ जाएगा हमारा इकतीस, तीस और पैंतीस के बीच में। अरुण ने दो वस्तुएं छह सौ इकतीस रुपए और इक्यासी अस्सी पैसे की लागत से बेची, यानी इनका जो सेलिंग प्राइस था, एसपी था दोनों वस्तुओं का, वो छह सौ इकतीस पॉइंट अस्सी था, ठीक है। एक पर उसने सत्रह परसेंट का लाभ हुआ, यानी सौ की चीज थी और इसने बेच दी इसको एक सौ सत्रह में, यानी ये जो वैल्यू है ये है एक सौ सत्रह की, यानी छह सौ इकतीस पॉइंट अस्सी जो है वो वैल्यू है सत्रह की, एक सौ सत्रह की। और आपसे पूछा है यहां से इसका क्रय मूल्य पता कर लेते हैं, तो भाई क्रय मूल्य क्या आ जाएगा, देखो ये पॉइंट हटा के मैं बटे में डबल जीरो लिख लेता हूं, डबल जीरो से तो डबल जीरो खत्म हो गए। अच्छा सात का पाड़ा कितनी बार बोलूं कि ये आठ आ जाए, तो भाई पहले तो इसमें भाग दे लो आप, छह सौ इकतीस आठ, और इसमें भाग देना था आपको किसका, एक सौ सत्रह का, ग्यारह तिया ग्यारह पंजे पचपन, पांच सात पैंतीस की पांच हासिल, तीन, ग्यारह पंजे पचपन और तीन अट्ठावन, बच गया कितना यहाँ से पंद्रह और तीस पैंतालीस छियालीस, फोर सिक्स एट, सात दूनी चौदह, सात एक सात चौक अट्ठाईस, तो चार बार चला जाएगा, यानी ये जो इससे कटेगा वो चौपन बार कटेगा, तो फिफ्टी फोर और आगे जीरो, यानी इसका क्रय मूल्य जो रहा होगा वो पाँच सौ चालीस रहा होगा। पाँच सौ चालीस की चीज खरीद कर छह सौ इकतीस में बेचेगा तभी फायदा होगा। दूसरे केस में उसे उन्नीस परसेंट की हानि हो रही थी, यानी अगर उसने सौ की चीज खरीदी होती तो उन्नीस परसेंट की हानि, यानी उसने बेचा होता इसको इक्यासी परसेंट पे। तो भाई ये जो छह सौ इकतीस पॉइंट अस्सी है ये वैल्यू है हमारी इक्यासी परसेंट की। यहां से हम सौ की वैल्यू पता कर लेते, पॉइंट हटाते तो बटे में जीरो लगा देते, डबल जीरो से डबल जीरो, इक्यासी का पहाड़ा आठ दूनी सोलह, आठ तीन चौबीस, आठ पंजे चालीस, आठ छंग अड़तालीस, आठ सात छप्पन, आठ आठ चौसठ, यानी सात बार तो ऐसे ऐसे चला जाएगा और आठ आगे आ जाएगा। यानी ये चीज इसने खरीदी होगी सात सौ अस्सी की, तभी तो भाई छह सौ इकतीस पॉइंट अस्सी में बेचने पर नुकसान हो रहा है। इसने ये पूछा पूरे लेन देन में कितने प्रतिशत की हानि हुई, तो यहां से जो टोटल कॉस्ट प्राइस आएगा वो आएगा पांच सौ चालीस प्लस सात सौ अस्सी, तो ये आ गया जीरो आठ चार बारह की दो हासिल एक, सात पांच बारह और एक तेरह। ऐसे अगर एसपी की बात करूं मैं तो भाई छह सौ इकतीस पॉइंट अस्सी गुणा दो, तो ये आ जाएगा जीरो, आठ दूनी सोलह की छह हासिल एक, दो एकम दो और एक तीन, और तीन दूने छह और छह दूने बारह, बारह सौ तिरसठ रुपए अस्सी पैसे जो है उसमें इसने बेची, तेरह सौ बीस की खरीदी थी, इतने में इसने बेच दी। तो भैया आ जाएगा आपका पॉइंट चालीस तो इधर आ गया, और तीन और सात, सात और पांच बारह, यानी सत्तावन रुपए चालीस पैसे इतने का नुकसान हुआ कितने पर, <clears throat> तो तेरह सौ बीस पर। गुणा कर लीजिए सौ से, पॉइंट हटाओगे तो डबल जीरो आ जाएंगे, तीन जीरो से ऊपर वाले तीन जीरो कट गए, एक सौ बत्तीस से तेरह चौक बावन, तो चार पॉइंट कुछ आएगा, लेकिन चार पॉइंट में इसमें दो ऑप्शन दिए हुए हैं तो चेक कर लेते हैं। पांच सौ चौहत्तर में अगर आप भाग दोगे एक सौ बत्तीस का तो चार बार तो जाएगा जाएगा, तेरह चौक बावन और चार दूनी आठ, बावन आठ, आठ और चार चौदह, एक तीन और चार सात, ठीक है, फिर पॉइंट लगाओ फिर जीरो, तो तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तीन उनचालीस, तो चार पॉइंट तीन जो है वो हमारा आंसर आ जाएगा। आगे चलते हैं। किसी मिश्र धातु में कॉपर और जिंक जो है, बड़ा आसान सवाल था ये, पांच अनुपात चार में है और बीस ग्राम जिंक के साथ, यानी ये जो है ये जो है ये है बीस ग्राम, तो बीस वैल्यू हो जाएगा आपका चार की। आपसे ये पूछा था कि ये पांच की वैल्यू कितनी होगी, चार पंजे बीस, तो ये होनी चाहिए पच्चीस ग्राम, ठीक है, यही मेरा आंसर था पच्चीस ग्राम। ये आपको एक्स का मान बताना था, तो कोई पैंतालीस परसेंटेज मतलब बटे में सौ गुणा तीन सौ साठ प्लस तीस परसेंटेज मतलब बटे में सौ गुणा आपका चार सौ और बराबर हो जाएगा पच्चीस परसेंटेज मतलब बटे में सौ और गुणा में एक्स। जब अगर सौ सबके बटे में है तो इसको काट दो आप, इस पच्चीस को इधर ले आओ, तो पैंतालीस गुणा तीन सौ साठ ये दोनों के अलग अलग बटे में चला जाएगा, प्लस तीस गुणा चार सौ और बटे में आपका पच्चीस बराबर आ जाएगा आपका एक्स। काटा पीटी कर लो, पाँचम पच्चीस, पाँच नौ पैंतालीस और पाँच सात पैंतीस, पाँच दूने दस, ऐसे ही पाँचम पच्चीस, पाँच छंग तीस, पाँच अट्ठे चालीस, कोई नौ दूने अट्ठारह के आठ हासिल एक, नौ सत्ते तिरसठ और एक चौसठ, प्लस आठ छंग अड़तालीस, चार सौ अस्सी बराबर एक्स। तो ये हो गया आठ, आठ और चार बारह, दो एक, छह चार दस और एक ग्यारह, यानी एक्स का मान जो आ गया वो क्या आ गया हमारे पास ग्यारह सौ अट्ठाईस। आगे चलो, एक दुकानदार एक वस्तु का मूल्य इसके वास्तविक मूल्य से तीस परसेंट बढ़ाकर अंकित करता है, यानी सौ की चीज एक सौ तीस में अंकित करता है और फिर दस परसेंट का डिस्काउंट देता है। तो भाई इस पे टेन परसेंट डिस्काउंट देता है तो इसका दस परसेंट हो गया तेरह, यानी चीज बेच रहा है एक सौ सत्रह में। तो भाई सौ की चीज थी एक सौ सत्रह में बेच रहा था तो फायदा कितने का हो रहा था, सत्रह परसेंट का। एक व्यक्ति धारा की दिशा में, जब धारा की दिशा में अगर ये जाएगा तो भाई बोट प्लस स्ट्रीम दोनों साथ जाएंगे और पच्चीस किलोमीटर जो है वो दो घंटे में जा रहा था, इसका मतलब इसकी जो जाते टाइम स्पीड रही वो रही साढ़े बारह किलोमीटर पर आवर की। और जब धारा के विपरीत जा रहा है, यानी विपरीत जा रहा है ऐसे, तो बोट माइनस स्ट्रीम ये उन्नीस किलोमीटर ही जा पा रहा है दो घंटे में, तो भैया आ जाएगी नौ दूनी अट्ठारह, नौ पॉइंट पाँच। अब एक बात बताओ, बोट प्लस स्ट्रीम आपको दे रखी है साढ़े बारह, बोट माइनस स्ट्रीम आपको दे रखी है नौ पॉइंट पाँच, तो भाई एक बार दोनों को जोड़ के आधा कर दो, एक बार दोनों के अंतर का आधा कर दो। आपसे धारा की चाल पूछिए, स्ट्रीम पूछिए, तो दोनों के अंतर का आधा कर दो, अंतर होगा इनका तीन, तीन का आधा करोगे तो डेढ़ जो है वो हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, एबीसी आपको ऐसी धनात्मक संख्याएं दी गई थी कि A square plus B square ये दे रखा था आपको, A square plus B square ये दे रखा है आपको चौंतीस, B square plus C square ये दे रखा था आपको इकसठ, और C square plus A square ये दे रखा था आपको पैंतालीस। ठीक है, अब आप कोई ऐसी दो संख्याएं मुझे बताओ जिनको योग करने पर, वर्गों का योग करने पर चौंतीस आ जाए। आप कहेंगे सर एक तो तीन का स्क्वायर है नौ और एक पांच का स्क्वायर है पच्चीस। ठीक है, अगर बी हमने पांच मान लिया, ये हमने तीन मान लिया, तो भाई बी पांच, ये पांच का स्क्वायर, इसके साथ किसका स्क्वायर जोड़ा जाए, तो भाई इकसठ में से अगर आप पच्चीस घटाओ तो ये छत्तीस बचेगा, यानी छह का स्क्वायर, यानी ए आ गया मेरा तीन, बी आ गया पांच और सी आ गया मेरा छह। अब पूछा था आपसे ए प्लस बी, तो भाई पांच और तीन आठ हो गया, बी प्लस सी तो पांच और छह ग्यारह हो गया। और ऐसे ही अगर आपसे सी प्लस ए पूछा जाए, सी और ए, तो वो हो गया छह और तीन नौ, तो आठ ग्यारह नौ।
एक टैंक को तीन पाइपों एबीसी द्वारा तीन घंटे में भरा जा सकता है। अगर तीन पाइप मिलकर भरे एबीसी, एबीसी अगर तीन पाइप मिलकर भरे तो तीन घंटे में जो है वो इसको भर सकते हैं। पाइप ए जो है वो सी से छह गुना, एक पाइप है ए, बी और सी, सी से तो है वो छह गुना, यानी अगर ये एक होता तो ये होता छह, और बी से है दुगना, तो भाई बी का दो गुना यानी ये तीन होगा। ये तीनों की मिलाकर स्पीड आ गई छह तीन नौ और एक दस, यानी तीनों की जो स्पीड आ गई वो आ गई मेरी दस। ठीक है, तो यहां से एलसीएम जो आएगा वो आएगा तीस, टोटल वर्क आ जाएगा ये। आपसे पूछा था बी और सी जो है वो टैंक को भरने में कितना टाइम लेंगे, तो भाई बी और सी की जो स्पीड थी वो कितनी थी, तीन और एक चार की, चार की स्पीड से तीस काम करना था, तो भाई तीस के में भाग लगा दो चार का, दो से काट लो पहले तो दो दो ने चार, ये पंद्रह बार, तो भाई सात सही दो सत्ते चौदह, सात सही एक बटा दो जो है उसमें ये काम को निपटा देंगे। ठीक है, ये आज का हमारा पेपर था, आप देखते रहिए, शेयर करते रहिए लोगों के साथ। Thank you so much.